हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Truecaller एप्लीकेशन के बारे में, क्योंकि गाइज जो Truecaller एप्लीकेशन है काफ़ी ज़्यादा फेमस एप्लीकेशन है। दोस्तों अगर आप प्ले स्टोर पे देखोगे तो 500 मिलियन से भी ज़्यादा बार ये डाउनलोड हो चुका है। और गाइज आप में से काफ़ी सारे लोग Truecaller एप्लीकेशन को यूज़ करते होंगे, लेकिन गाइज Truecaller एप्लीकेशन में काफ़ी सारे ऐसे हिडन फीचर दिए गए हैं, सेटिंग्स दिए गए हैं जिनके बारे में लगभग 90% लोग नहीं जानते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको Truecaller के सभी ए टू जेड फीचर और सेटिंग के बारे में एक एक करके बताने वाला हूं। और गाइज मैं आपको बता दूं कि आज का ये जो वीडियो है ये थोड़ा सा लंबा होने वाला है, क्योंकि इतने सारे फीचर Truecaller एप्लीकेशन में दिए गए हैं जिनके बारे में बताने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि आज का ये जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है आप सभी के लिए। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Maurya ji technical में, मैं हूं अमित कुमार। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। चलिए फ़ोन के होम स्क्रीन पे चलते हैं। तो गाइज हम आ गए हैं फ़ोन के होम स्क्रीन पे। अब चलिए मैं आपको Truecaller के सभी ए टू जेड सेटिंग और फीचर के बारे में बताता हूँ। गाइज जब आप Truecaller एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करोगे तो दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। गाइज जो Truecaller एप्लीकेशन है आपके कॉल हिस्ट्री को एक्सेस कर लेगा और सारा कॉल हिस्ट्री आपको Truecaller एप्लीकेशन में दिखेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे कॉल हिस्ट्री को Truecaller एप्लीकेशन ने एक्सेस कर लिया है और जितना भी मेरा कॉल हिस्ट्री है, कॉल लॉग है, सब कुछ यहाँ पे शो हो रहा है। और गाइज यहाँ पे आपको काफ़ी सारे हिडन फीचर और सेटिंग मिलेंगे। जैसे आप किसी एक नंबर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे मैंने एक नंबर पे क्लिक कर दिया है। गाइज आप यहाँ पे इस नंबर का स्टेटस देख सकते हो कि इस नंबर से लास्ट बार कॉल कब हुआ था। आप यहाँ पे ये लास्ट सीन देख सकते हो, पाँच मिनट पहले ये वाला जो नंबर है इसने किसी दूसरे से बात किया था। तो गाइज आप इस तरह बहुत ही आसानी से पता कर सकते हो कि सामने वाला बंदा अभी किसी कॉल पे बिजी है या उसने लास्ट टाइम किसी को कब कॉल किया था। आप यहाँ पे देख सकते हो लास्ट सीन जो है वो फाइव मिनट एगो दिख रहा है, यानी इस नंबर से पाँच मिनट पहले किसी से बात हो रही थी। और गाइज जब ये ऑलरेडी बिजी रहेगा तो यहाँ पे आपको बिजी दिखेगा। यानी गाइज आप बिना कॉल किए पता कर सकते हो कि सामने वाला बंदा कब किससे बात किया था और इस टाइम पे वो बिजी है या फिर फ्री है। तो दोस्तों ये जो फीचर है ये काफ़ी अच्छा फीचर है Truecaller में। इसके बाद यहाँ पे हम बैक आते हैं। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। और गाइस जितने भी इंपॉर्टेंट मैसेज हैं आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। जैसे आपने पेटीएम से किसी को पेमेंट किया था या अपने अकाउंट से आपने पैसे वगैरह निकाले थे, तो दोस्तों उसका जो मैसेज है आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं एटीएम विड्रॉ तीन हज़ार, I M P S transfer यहाँ पे एक सौ बीस रुपये यहाँ पे शो हो रहा है। मतलब कि जितना भी ट्रांजैक्शन आपने किया था उसका जो मैसेज है वो इंपॉर्टेंट में शो हो रहा है। यानी Truecaller का मतलब ये है कि गाइज जो भी इंपॉर्टेंट मैसेज है आपको यहाँ पे ये दिखाएगा।
अब दोस्तों इसके बाद जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन का जितना भी एसएमएस है, मैसेज है, आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। अब गाइज यहाँ पे आपको चौथे नंबर पे एक ऑप्शन मिलता है स्पैम का, आपको इस पर क्लिक करना है। जितने भी स्पैम कॉल होंगे, मैसेज होंगे, आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो दोस्तों इस तरह के काफ़ी सारे फीचर इसमें दिए गए हैं। होम पेज पे ही आपको चार फीचर मिल जाते हैं। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे नीचे कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलता है। आप कॉन्टैक्ट पे क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन का जो कॉन्टैक्ट नंबर है सब कुछ यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। इसके बाद गाइज यहाँ पे प्रीमियम का ऑप्शन मिलता है। इसमें आपको कुछ प्रीमियम फीचर मिलेंगे, इसके लिए आपको पैसे पे करने पड़ेंगे। अब दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पे बैंकिंग का ऑप्शन मिलता है, यानी गाइज आप यहाँ से यूपीआई वगैरह यूज कर सकते हो, किसी को पेमेंट कर सकते हो, मोबाइल रिचार्ज कर सकते हो, इस तरह की चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हो। इसमें ये फीचर दिया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं आपको कभी भी रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इसका जो पेमेंट का फीचर है कभी भी यूज़ करें, क्योंकि गाइज कुछ दिन पहले ये इसका जो पेमेंट का फीचर था ये विवादों में था, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो रही थी। तो गाइज कभी भी इससे आप किसी को भी पेमेंट मत कीजिएगा, इसमें यूपीआई वगैरह रजिस्टर्ड मत कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है पेमेंट का, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आपको प्रीपेड, डीटीएच और उसके बाद डेटा कार्ड, काफ़ी सारे रिचार्ज के ऑप्शन मिल जाएंगे। आप यहाँ से पोस्ट पेड रिचार्ज कर सकते हो, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कर सकते हो, गैस का पैसे पे कर सकते हो, लैंडलाइन में रिचार्ज कर सकते हो, वाटर का बिल पे कर सकते हो। इस तरह के काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं, लेकिन कभी भी पैसे के लिए आप इसको यूज़ मत कीजिएगा। अगर आपको यूज़ करना है तो आप गूगल पे, तेज़ ऐप और इसके बाद पेटीएम वगैरह यूज़ कर लीजिएगा। आप इससे कभी भी पेमेंट वगैरह किसी को भी मत कीजिएगा। अब इसके बाद यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना होगा। यहाँ भी आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे। गाइज यहाँ पे पहला ऑप्शन मिलता है अपग्रेड टू प्रीमियम, तो जिसको हमें नहीं करना है। और यहाँ पे दूसरे नंबर पे हमें एक ऑप्शन मिलता है हु व्यूड माई प्रोफाइल, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। दोस्तों इस फीचर का मतलब ये है कि कोई भी अगर आपके Truecaller के प्रोफाइल को देखेगा तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन बंदा आपके Truecaller के प्रोफाइल को देख रहा है। लेकिन गाइज इन्होंने ये जो फीचर दिया है ये प्रीमियम में दिया है, इसके लिए आपको पैसे पे करने होंगे पचहत्तर रुपये महीने और एक साल के तीन सौ निन्यानवे का है। तो गाइज कभी भी रिचार्ज मत करिएगा। इसके बाद गाइज यहाँ पे और भी ऑप्शन आपको मिलेंगे, what's new in Truecaller, कुछ भी नया आता है तो यहाँ पे आप क्लिक करके पता कर सकते हो कि Truecaller में क्या नया है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है क्यूआर स्कैनर का। तो गाइज अगर आप क्यूआर कोड वगैरह स्कैन करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हो। इसके बाद गाइज और भी यहाँ पे काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं, जैसे नोटिफिकेशन का। तो यहाँ पे जब आप नोटिफिकेशन पे क्लिक करोगे तो कोई भी नोटिफिकेशन अगर आया रहेगा तो यहाँ पे शो हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे और भी ऑप्शन मिलते हैं, जैसे मैनेज ब्लॉकिंग, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर मिलेंगे, जैसे ऑटोमेटिकली अपडेट टॉप स्पैमर। तो यहाँ पे जब आप इसको इनेबल करोगे तो ये ऑटोमेटिक स्पैम कॉल वगैरह को अपडेट करता रहेगा, ब्लॉक करता रहेगा। लेकिन गाइज ये जो फीचर दिया गया है ये प्रीमियम में दिया गया है। अब आपको यहाँ पे फ्री वाले भी काफ़ी सारे फीचर दिए गए हैं, इंपॉर्टेंट फीचर है। जैसे गाइज यहाँ पे पहले नंबर पे एक ऑप्शन दिया गया है ब्लॉक टॉप स्पैमर। अगर आप स्पैम कॉल को ब्लॉक करना चाहते हो, मैसेज को ब्लॉक करना चाहते हो तो आपको इस फीचर को इनेबल कर देना है।
इसके बाद दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन हमें मिलता है ब्लॉक हिडन नंबर। दोस्तों काफ़ी सारे कॉल्स हमें हिडन नंबर से आते हैं, तो अगर आप उनको ब्लॉक करना चाहते हो तो आपको इस फीचर को इनेबल कर देना है। अब यहाँ पे तीसरे नंबर पे एक सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन मिलता है block numbers from foreign countries. दोस्तों आपके पास काफ़ी सारे फॉरेन कंट्रीज़ के नंबर से कॉल आते होंगे, जिसके आगे प्लस अट्ठानवे, तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ छिहत्तर, प्लस सात सौ अस्सी इस तरह के नंबर्स होते हैं। अगर आप फॉरेन कंट्रीज़ के नंबर को ब्लॉक करना चाहते हो तो आप यहाँ से इसको ब्लॉक कर सकते हो, क्योंकि गाइज इंडिया में मोस्टली बहुत ही कम ही लोगों के पास फॉरेन कंट्रीज से कॉल आता है। तो दोस्तों आपको यहाँ से इस ऑप्शन को इनेबल कर देना चाहिए, जिससे आपके पास कोई भी फॉरेन नंबर से कॉल नहीं आएगा। इसके बाद गाइज यहाँ पे चौथे नंबर पे हमें एक ऑप्शन मिलता है block number not in phone book. दोस्तों आपको अगर अननोन नंबर को ब्लॉक करना है, जो भी नंबर आपके फ़ोन लॉग में यानी आपके कॉन्टैक्ट में सेव नहीं है, आप चाहते हो कि उस नंबर से कॉल ना आए, तो गाइज आपको इस सेटिंग को, इस फीचर को इनेबल कर देना है, जिससे अननोन नंबर से कोई भी कॉल आपके पास नहीं आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हमें पांचवें नंबर पे एक ऑप्शन मिलता है ब्लॉक नेबर स्पूफिंग। गाइज काफ़ी सारे हमारे पास कॉल्स आते हैं सेम नंबर से, जो आपका नंबर होता है लास्ट का जो डिजिट है सिर्फ वही चेंज होता है। अगर आप सेम नंबर के कॉल्स को ब्लॉक करना चाहते हो तो आप इस ऑप्शन को इनेबल कर सकते हो। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे ब्लॉक सेटिंग मिल जाता है। आ, पहला जो ऑप्शन है वो है माई ब्लॉक लिस्ट, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और गाइज अगर आप इसमें देखना चाहते हो कि कौन-कौन से नंबर को आपने ब्लॉक किया है तो आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो और यहाँ पे ऐड भी कर सकते हो। अगर आप किसी को ब्लॉक करना चाहते हो तो आपको यहाँ प्लस पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको चार ऑप्शन मिलेंगे। ब्लॉक एक कंट्री कोड, कंट्री कोड के हिसाब से आप ब्लॉक कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे दूसरे नंबर पे एक सेटिंग दिया गया है block a message sender name. दोस्तों जो भी मैसेज आपके पास आ रहा है अगर आप सेंडर के नेम से ब्लॉक करना चाहते हो तो आप यहाँ पे उस नाम को ऐड कर दोगे तो दोस्तों उस नाम से कभी भी आपके पास मैसेज नहीं आएगा। अब यहाँ पे तीसरे नंबर पे एक ऑप्शन दिया गया है block a number series. Guys काफ़ी सारे जो नंबर से कॉल आते हैं, काफ़ी सारे ऐसे नंबर होते हैं जो सीरीज़ वाइज होते हैं। अगर आप उनको ब्लॉक करना चाहते हो तो आप यहाँ पे सीरीज़ डाल दोगे तो उस सीरीज़ के नंबर से आपके पास कोई भी कॉल नहीं आएगा। अब इसके बाद यहाँ पे चौथे नंबर पे एक ऑप्शन मिलता है ब्लॉक ए नंबर। तो गाइज यहाँ पे आप कोई भी नंबर डाल के उसको ब्लॉक कर सकते हो। अब हम बैक आते हैं। बैक आने के बाद गाइज आपको यहाँ पे how to block calls, आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों जब भी आपके पास ब्लॉक नंबर से कोई भी कॉल आएगा तो वो ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो जाना चाहिए या जो उसका रिंग है वो साइलेंट आना चाहिए। आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। दोस्तों अगर आप रिजेक्ट ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लोगे तो गाइज जब भी ब्लॉक नंबर से आपके पास कॉल आएगा तो वो ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे रिंग साइलेंट सेलेक्ट कर लोगे तो दोस्तों साइलेंट रिंग बजेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है नोटिफिकेशन फॉर ब्लॉक्ड कॉल। दोस्तों जितने भी नंबर आपने ब्लॉक किए हैं अगर उनसे कॉल आता है, अगर आप नोटिफिकेशन चाहते हो तो आपको इसको इनेबल कर लेना है।
इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है notification for blocked message. Guys अगर आपने किसी मैसेज को ब्लॉक किया है, किसी नंबर को ब्लॉक किया है, अगर उससे मैसेज आता है तो गाइज अगर उसका भी नोटिफिकेशन आपको चाहिए तो आप यहाँ पे इसको इनेबल कर सकते हो। तो गाइज इस तरह के यहाँ पे काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट फीचर और सेटिंग दिए गए हैं जिनको आप ऑन ऑफ कर सकते हो और यूज कर सकते हो। और गाइज यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डिस्कवर न्यू फ्रेंड। अगर आप न्यू फ्रेंड को Truecaller पे सर्च करना चाहते हो तो आप यहाँ से यूज कर सकते हो, उसको मैसेज कर सकते हो। लेकिन गाइज ये जो फीचर दिया गया है ये प्रीमियम फीचर है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे इनवाइट फ्रेंड का ऑप्शन मिलता है। आप किसी को Truecaller पे इनवाइट करना चाहते हो तो आप इनवाइट कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डार्क मोड का। गाइज अगर आप Truecaller में डार्क मोड को इनेबल करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके Truecaller में डार्क मोड को इनेबल कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो Truecaller है वो डार्क हो चुका है। तो इस तरह आप डार्क मोड को भी Truecaller में इनेबल कर सकते हो। अभी हम इसको लाइट कर देते हैं। तो गाइज यहाँ पे हमने इसको लाइट कर दिया है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे सेटिंग मिलेंगे। आपको यहाँ पे पहला ऑप्शन मिलता है जनरल का, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे पहला ऑप्शन मिलता है फ्लैश मैसेजिंग का। गाइज आपको इस सेटिंग को इनेबल कर देना है। आप किसी को भी इससे इमोजी भेज सकते हो, टेक्स्ट भेज सकते हो, लोकेशन शेयर कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे स्मार्ट नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलता है। जब भी आपके पास कोई भी कॉल आएगा, मैसेज आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब गाइज यहाँ पे आपको कॉल हिस्ट्री का एक ऑप्शन मिलता है। अगर आप व्हाट्सएप पे किसी से कॉल करते हो, व्हाट्सएप की कॉल हिस्ट्री को Truecaller में ऐड करना चाहते हो तो आप यहाँ से इसको इनेबल कर सकते हो। गाइज जितने भी व्हाट्सएप के कॉल हिस्ट्री होगी, जितने भी बंदों से आपने कॉल किया है, मैसेज किया है, सब कुछ आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। पूरी कॉल हिस्ट्री यहाँ पे एक्सेस हो जाएगी, ऐड हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है choose a reason before call. Guys अगर आपके पास कोई भी इनकमिंग कॉल आता है, आप उस कॉल को रिजेक्ट कर देते हो यानी कट कर देते हो और आप उसको रीज़न भेजना चाहते हो कि आपने किस वजह से कॉल को डिस्कनेक्ट किया है, कट किया है, तो आप इसको इनेबल करके आप यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐड कर सकते हो कि आपने किस रीज़न से कॉल को कट किया है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे ऑटो सर्च का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आप नंबर को सर्च करना चाहते हो, कॉपीड नंबर को, आप यहाँ पे इसको इनेबल कर दोगे तो जितने भी कॉपीड नंबर हैं वो सर्च हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक फीचर मिलता है मैसेजिंग ऐप्स का। गाइज आपके फ़ोन में काफ़ी सारे सोशल मीडिया के एप्लीकेशन होंगे, व्हाट्सअप, लाइन, वीबर और टेलीग्राम। अगर आप चाहते हो कि Truecaller जो एप्लीकेशन है ये आपके सोशल मीडिया के नोटिफिकेशन को शो करे, दिखाए, तो गाइज आपको यहाँ पे एक्सेस को देना होगा। आपको इस सेटिंग को इनेबल कर देना है। जब आप इसको इनेबल कर दोगे तो गाइज Truecaller को आपके सोशल मीडिया के जितने भी एप्लीकेशन है उनका एक्सेस मिल जाएगा। जब भी उन पर कोई भी नोटिफिकेशन आएगा Truecaller उसको शो करेगा, उसको दिखाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डायल पैड फीडबैक, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आप इसको साइलेंट कर सकते हो, वाइब्रेट ओनली कर सकते हो, साउंड ओनली कर सकते हो, साउंड एंड वाइब्रेट कर सकते हो।
अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक फीचर मिलता है स्पीड डायल का। गाइज अगर आप किसी को जल्दी से कॉल करना चाहते हो, यानी आप शॉर्टकट तरीके से उसको कॉल करना चाहते हो, तो गाइज आप इस फीचर को यूज कर सकते हो। सिंपली आपको यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट नंबर ऐड करना होगा। जैसे यहाँ पे दो नंबर पे आप कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर ऐड कर दोगे, इसके बाद आप जब डायलर में जाके टू प्रेस करोगे तो गाइज उस कॉन्टैक्ट नंबर पे डायरेक्टली कॉल जाने लगेगा। तो इस तरह आप एक से लेके नौ तक यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर को ऐड कर सकते हो। अब हम बैक आते हैं। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा कॉल अलर्ट नोटिफिकेशन। दोस्तों जब भी आपके पास कोई भी कॉल करेगा तो रिंग आने से पहले ही आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा अगर आप इस सेटिंग को इनेबल कर दोगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक और सेटिंग मिलेगा मिस्ड कॉल नोटिफिकेशन। गाइज अगर आपके पास कोई भी मिस्ड कॉल आता है तो उसका भी नोटिफिकेशन आपको मिलने लगेगा अगर आप इस सेटिंग को इनेबल कर दोगे। अब इसके बाद यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलता है remind me of missed call. Guys जब भी आपके नंबर पे कोई भी मिस कॉल आएगा, अगर आपने उस मिस कॉल को नहीं देखा है तो गाइज अगर आप इस सेटिंग को इनेबल कर दोगे तो आपको रिमाइंडर मिलता रहेगा कि आपके नंबर पे एक मिस कॉल आया है, आप उसको देख लीजिए। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है प्रोफाइल व्यू नोटिफिकेशन। दोस्तों ये जो फीचर है ये प्रीमियम फीचर है। जब भी आपके प्रोफाइल को कोई भी Truecaller में देखेगा तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा अगर आप इस सेटिंग को इनेबल कर दोगे। लेकिन गाइज ये तभी काम करेगा जब आप इसका प्रीमियम फीचर लोगे। अब हम यहाँ पे बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है अपीयरेंस, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे से आप Truecaller के थीम को चेंज कर सकते हो, यानी डार्क कर सकते हो, लाइट कर सकते हो। अब दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलता है group calls in call history. Guys जब आप इस ऑप्शन को इनेबल कर दोगे तो जब भी आप Truecaller से ग्रुप कॉल करोगे तो गाइज उसकी भी हिस्ट्री आपके कॉल हिस्ट्री में शो होगी। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है शो फ्रीक्वेंटली कॉल्ड कॉन्टैक्ट। इसके बारे में तो मुझे नहीं पता है भाई, मैं तो क्लियर आपको बता देता हूँ। अब यहाँ पे आपको बैकअप का ऑप्शन मिलता है। अगर आप अपने कॉल हिस्ट्री का बैकअप लेना चाहते हो तो आप यहाँ से इसको इनेबल करके ले सकते हो। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे प्राइवेसी सेंटर का ऑप्शन मिलता है, अबाउट का ऑप्शन मिलता है, जिनका बिल्कुल भी यूज़ नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैंने आपको Truecaller के सभी ए टू जेड सेटिंग और फीचर के बारे में बताया है। तो गाइज अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दो यार, चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन रिलेटेड नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।